यह है दो स्माटफोन का बैटरी और यहाँ पर यह जो बैटरी है यह विडियो में आपको एंड तक पता चलेगा यह जो बैटरी है इसको हम रिपियर कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं उसके बारे में भी डिटेल से आप लोगों को बताऊंगा तो बैटरी से लेटर बहुत सारे आपको information इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा तो आप अगर interested हो इस topic के बारे में तो make sure इस वीडियो को end तक देखते रहना ताकि आपको सही तरीके से बैटरी से लेटर जो information है वो मिल सके तो चले इस वीडियो को start करते हैं अभी के टाइम पे बैटरी का जो technology है ना वो दो तरीके से यहाँ पे आ रहे हैं एक है पहला lithium polymer battery जो कि अभी के टाइम पे जितने भी सारे latest phone आ रहे हैं उसमें आ रहे हैं दूसरा है lithium iron battery जो कि पूराने battery होते हैं यहाँ पे अगर हम बात करें इस battery के बारे में तो यह एक lithium polymer battery है और सबसे पहले इसका जो seal है उसको हम निकालेंगे और इस battery का जो IC वगरा है उसको हम यहाँ पे चेक करेंगे तो उसके उपर में एक पन्नी जो है रहता है तो हम इसे easy से निकाल सकते हैं यहाँ पे आप देखे दो कि किस तरीके से मैं यहाँ पे निकाल रहा हूँ तो इसको निकालनेके बाद में यहाँ पे आपको देखने को मिल जागा battery का जो main IC system है जो component है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा यहाँ पे बैटरी का जो IC है वो बहुत जीदा नाजूक चीज के साथ मैं जो है बना हुआ रहता है तो इसे आप easy से खोलिएगा यहाँ पे एक plastic protection भी दिया हुआ रहता है अगर हम बात करें इस बैटरी की बारे में तो यहाँ पे आपको दो terminal लेखने को मिल जाएगा एक है plus दूसरा है minus और यहाँ पे easily आप इसे find out भी कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ रहता है कि कौन सा plus है कौन सा minus है यहाँ पे आप अगर ध्यान से देख पा रहे होगे यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखो कि तो बहुत सारे component हैं जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो terminal के आस पास मैं सारा जो component है वो यहाँ पे दिया हुआ रहते हैं उसके अलाबा यहां पर गुलू के साथ मैं पैक किया हुआ एक आईसी आपको देखने को मिल जाएगा इस आईसी का एक्चुल में काम यह होता है कि बैटरी के अंदर में कितना परसंड चार्ज है बैटरी जो है कब ड्रेन होगा कितना परसंड का उसमें चार्ज जो है चार बैटरी का रेक है किस तरी किसे चार्जिंग हो रहा है यह फिर स्लो चारजिंग करना है सारा जीज का जो डेटा है वह इसके अंदर में रहता है और प्यार कोंपोनेंट का यहे अकक्शुली क्या बैटरी का जो टेंप्रेजर सेंसर क् apologise हिए क्योंकि रिँए काफी हीट होता है तो उस हीट को कंट्रोल करने के लिए यहां पे तैंपरेचर सेंसर दिया गया है से अलाबा हूं बैटरी में देखे तो यहां पहले आपको बैटरी के जो टरमिनेल है वहां पे आते हैं कुछ पीन्ज यहां पर आपको देखने को मिले वो इस बेस के जरिए हमारे फोन के जो मदरबोर्ड है उसके साथ में कनेक्ट होता है यहाँ पर सारे बैटरी में आपको यही सी मेकानिजम देखने को मिल जागा यह जो बैटरी है इसमें भी आपको एक प्लस दूसरा माइनस और बीच वाला जो सिस्टम है वो आपको बेस द है वो easily आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप किसी भी बैटरी में जो बेस है उसे easily find out कर सकते हो तो guys अभी तक आपने देखा कि बैटरी के अंदर में कौन-कौन से component होते हैं और वो किस तरीके से काम करते हैं अभी मैं आपको बताता हूँ कि बैटरी से later कुछ problem को आप कैसे find कर सकती हो और किस तरीके से आप उसे solve कर सकते हो तो guys यहाँ पर आपने देखा होगा कि बैटरी जो है कई बार बहुत ही कम टाइम में फूल चार्च हो जाता है और बहुत ही कम टाइम में बैटरी जो है drain हो जाता है तो यहाँ पर उस case में बैटरी के अंदर क जो base होता है वो उसमें problem होता है और base में अगर एक बार problem आ गया तो battery के अंदर का जो IC होता है उसमें ही problem होता है तो उस case में आपको battery को जो है replace करवाना पड़ेगा यहाँ पर कई बार क्या होता है कि battery जो है automatically drain हो जाता है तो guys उमीद है आपको पता चल चुका होगा कि battery को जो है कि इस तरीके से cleaning के ज़ता है कौन-कौन से component होते है फिर भी कोई भी सवाल है फिर सुजाब है तो नीचे comment में या फिर Instagram में मुझे पूछ सकते हो आज के लिए बस इतना है guys Thank you for watching Thank you